नमस्कार, मैं जनवक्ता शिवम गौतम। और जिस तरीके से पहले खबर थी कि CP Joshi ने एक एसएलपी फाइल की थी और उसके बाद उस एसएलपी में मांग की गई थी कि Rajasthan high court ने जो फैसला दिया था स्थगित करने का CP Joshi के आदेश को, उसको टाला जाए, उसको खत्म किया जाए, उस पर स्टे दिया जाए। लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि Supreme Court ने कह दिया कि नहीं, पहले हाई कोर्ट के फैसले का इंतजार किया जाए। और हाई कोर्ट ने फैसला दिया था कि 24 तारीख को कि इस मामले में अभी जो स्पीकर का फैसला है वो लंबित रहेगा। इसको लेकर CP Joshi ने एक अपील दायर की थी Supreme Court में और आज उस अपील को वापस ले लिया है। जी हाँ, कपिल सिब्बल ने अपनी अपील वापस ले ली है और ये कहा है कि राज्य की जो हालात है उस हालात में हम इस अपील को जारी नहीं रखना चाहते हैं। जस्टिस अरुण मिश्रा ने इस बात को स्वीकार करते हुए उन्हें इस बात की अनुमति दे दी। वहीं दूसरी तरफ कपिल सिब्बल ने यह भी कहा कि अगर जरूरत पड़ेगी तो हम बाद में अपील कर सकते हैं। इसे सीधे तौर पर अब कपिल सिब्बल, CP Joshi और Congress की जो संभावित हार थी उससे बचने का एक तरीका आप मान सकते हैं। Congress पार्टी को यह लग रहा था कि अगर इस मामले में हार होती है तो Congress पार्टी किसी भी हालत में इस मुद्दे का राजनीतिक फायदा उठाने में नाकाम हो जाएगी और इसी वजह से Congress पार्टी ने CP Joshi की ये जो आज याचिका थी या जो इसे आप अपील कह सकते हैं, उस अपील से अपने आप को अलग कर लिया था और इसको केवल विधानसभा अध्यक्ष की अपील के तौर पर बताया जा रहा था। जबकि सबको पता है कि CP Joshi Congress पार्टी की तरफ से मुख्यमंत्री रहे, Congress की तरफ से वो मंत्री रहे हैं और Congress की ही तरफ से विधानसभा अध्यक्ष हैं। दरअसल इस पूरे मामले में जिस तरीके से चाहे अभिषेक मनु सिंघवी हो या कपिल सिब्बल हो, इन दोनों को कोर्ट में अपनी हार देखनी पड़ी है, अपनी करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा है। उसको देखते हुए Congress को ऐसा लग रहा था। चिदम्बरम आनंद शर्मा जैसे दूसरे वकीलों ने भी बताया कि इस मामले में इस बार Congress को हार झेलनी पड़ेगी और करारी बेइज्जती होगी। इससे बचने का एक ही तरीका है कि CP Joshi को अपील करता बताया जाए और बाद में जब अपील वापस भी ली गई तो ये CP Joshi की तरफ से ही वापस ली गई बताई जा रही है। ये इस मामले में जिस तरीके से हाई कोर्ट ने पहले Congress पार्टी को झटका दिया और उसके बाद जब ये Supreme Court पहुंचते हैं तो जस्टिस अरुण मिश्रा ने ऐसे बड़े सवाल उठाए थे जिनको पार्टी के पास कोई जवाब नहीं था। उन्होंने स्पष्ट तौर पर पूछा था कि किसी पार्टी की जो अंदरूनी बैठक है अगर उसमें कोई विधायक नहीं आता है या उसमें कोई विरोध के स्वर रखता है तो क्या आप उसको पार्टी से निकाल देंगे, क्या आप उसकी सदस्यता को निरस्त कर देंगे, जबकि वो विधायक जनता द्वारा चुना हुआ प्रतिनिधि है और अल्टीमेटली इसको जो सफर करेगी वो जनता ही करेगी। भारत के संविधान में जनता को इस देश का सार्वभौमिक सत्ता प्राप्त है और वैसी स्थिति में अगर जो संप्रभु है उसको नुकसान होगा तो ये संविधान के हित में नहीं होगा, संविधान की जो भावना है उसके अनुरूप नहीं होगा, ये बात कहने की कोशिश की थी जस्टिस अरुण मिश्रा, आर के गवई और जस्टिस कृष्ण मुरारी की खंडपीठ ने, जिसको लेकर कपिल सिब्बल ने तमाम सवाल उठाए थे और जस्टिस अरुण मिश्रा ने कह दिया था कि अगर ऐसी बात है तो हम इस पर विस्तृत चर्चा करना चाहते हैं, लेकिन तब तक हाई कोर्ट के निर्णय पर किसी भी प्रकार का प्रतिबंध हम नहीं लगाएंगे। हालांकि Supreme Court ने जो एसएलपी दायर की गई थी, विशेष अनुमति याचिका लगाई गई थी, उसमें यह कहा था कि हम इसकी व्याख्या करने को तैयार हैं। केंद्र सरकार को भी इसमें बुलाया गया था और उस पर व्याख्या भी Supreme Court में हो रही थी। और उसी के बीच में एक अपील दायर की जाती है कपिल सिब्बल के द्वारा और उस अपील को अपनी हार को आसन्न देखकर कपिल सिब्बल वापस ले लेते हैं। बहाना ये बनाते हैं कि राज्य की स्थितियां, जो राजनीतिक स्थितियां पैदा हो गई हैं, उसको लेकर अब वो इस अपील को बाद में फाइल करना चाहेंगे, अभी इसको वापस लेना चाहते हैं। इसको लेकर दरअसल जो Congress का आला कमान है, Sonia Gandhi से लेकर राहुल गांधी और तमाम जो उसके सलाहकार हैं, चाटुकार हैं, उन सभी को ऐसा लगता था कि अगर Supreme Court से एक बार इस पर मुहर लग गई तो Congress फिर कहीं की नहीं रहेगी और इस मुद्दे को नहीं उठा पाएगी, जो कि उठाने के नाम पर वो पूरे देश में धरने प्रदर्शन करने में लगी हुई है। इसी कड़ी में उसका जो राजभवन घेरने की जो तैयारियां चल रही है, तमाम कोरोना की महामारी के बीच Congress ये दिखाना चाहती है कि किसी भी तरीके से मीडिया का अटेंशन प्राप्त किया जाए। पहले राहुल गांधी ने तमाम कोशिशें की, तमाम वीडियो बनाए, लेकिन वो वीडियो पूरी तरह से फ्लॉप हुए। जैसे राहुल गांधी फ्लॉप हुए वैसे ही उनके वीडियो फ्लॉप हुए और इसको देखते हुए Congress को ऐसा लग रहा है कि ये जो एक मौका आया है उसको वापस से पब्लिसिटी में आने का, मीडिया में चर्चा में आने का, टीआरपी लेने का एक अच्छा बहाना है और अगर उसे वो Supreme Court में ले जाकर ख़त्म कर देंगे तो उनका राजनीतिक नुकसान होगा, फ़ायदा नहीं होगा। वहीं दूसरी तरफ राज्यपाल कलराज मिश्र ने अब अशोक गहलोत के उस प्रस्ताव को वापस भेज दिया है जिसमें विधानसभा सत्र बुलाए जाने की मांग की गई थी। उन्होंने कहा है कि अगर आप विधानसभा सत्र बुलाने की बात कर रहे हैं तो फिर मीडिया में जाकर आप विश्वास मत प्राप्त करने की बात क्यों कर रहे हैं? यानी कि आप विधानसभा सत्र, ऐसा लगता है कि आप विश्वास मत प्राप्त करने के लिए बुला रहे हैं। अगर ऐसा है तो आपको प्रस्ताव में इसको स्पष्ट तौर पर उल्लिखित करना चाहिए और अगर ऐसा नहीं है तो मीडिया में फिर इस तरीके के बयान नहीं देने चाहिए। कलराज मिश्र ने कहा है कि इस पर आप स्पष्टीकरण दें और स्पष्ट तौर पर लिखें कि ये विधानसभा सत्र किस विशेष प्रयोजन के लिए बुलाया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ इस पूरे के पूरे खेल में Congress की जो चाल थी वो लगभग अब उल्टी पड़ती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि एक तरफ वो विधानसभा सत्र बुलाने की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि विधानसभा सत्र में हम विश्वास मत प्राप्त कर लेंगे, विश्वास मत प्राप्त करने के लिए, जबकि राज्यपाल को इस मामले में अंधेरे में रखा जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ राज्यपाल ने एक और सवाल पूछा है कि क्या जो विधानसभा सत्र बुलाया जाता है उसमें कम से कम 21 दिन का नोटिस दिया जाता है विधायकों को, और आप अगर सभी विधायकों को इसमें बुलाना चाहते हैं तो क्या उनको 21 दिन का नोटिस नहीं दिया जाना चाहिए? इस पूरे मामले पर अब जो स्पष्टीकरण मांगा गया है वो लिखित में देना पड़ेगा अशोक गहलोत को, और इसको लेकर भी कांग्रेसी वकीलों के पसीने छूट रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर वो लिखित में ये दे देंगे राज्यपाल को कि 21 दिन का नोटिस देना जरूरी नहीं है, तो फिर ये संविधान की जो प्रक्रिया है, संविधान का जो प्रोसीजर है, जो रूल बुक है, उसके अकॉर्डिंग नहीं होगा और इसको फिर भारतीय जनता पार्टी चैलेंज कर देगी, राज्यपाल भी इस पर रोक लगा देंगे। वहीं दूसरी तरफ Congress जानती है कि अगर ऐसा स्पष्टीकरण नहीं देंगे तो दोबारा से फिर राज्यपाल उस प्रस्ताव को वापस कर देंगे। अभी ये दो बार तक ये प्रस्ताव वापस हो चुका है और इसको लेकर अशोक गहलोत ने तमाम हंगामा किया, तमाम नौटंकियां की और तमाम तरीके के बयान दिए हैं और उन्हीं बयानों को आधार बनाकर भारतीय जनता पार्टी ने राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू करने का मुद्दा भी उठा दिया है। तमाम लोग पहले से इसको कहते रहे, मायावती ने भी पहले कहा था कि Rajasthan में राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की जरूरत है, क्योंकि राज्य की जो सरकार है वो पूरी तरह से फेल हो चुकी है और वो संविधान के अनुरूप काम नहीं कर रही है। वहीं दूसरी तरफ जिस तरीके से हमने आपको पहले ही बताया था कि जो बयान अशोक गहलोत ने दिया था वो सीधे तौर पर संविधान के अनुच्छेद 356 को लागू करने की एक विशेष परिस्थिति को क्रिएट करता है, उत्पन्न करता है, क्योंकि उसमें उन्होंने कहा था कि अगर राज्यपाल विधानसभा का सत्र नहीं बुलाएंगे तो जनता राजभवन को घेर लेगी। ये अगर भारतीय दंड संहिता की दृष्टि से देखा जाए तो धारा 124 इसमें लग सकती है, क्योंकि इसमें वो सीधे तौर पर जनता को भड़काकर राज्यपाल के खिलाफ विद्रोह करने की बात कर रहे हैं और इसमें सेडिशन तक का केस लग सकता है अगर कोई व्यक्ति इसमें सीरियसली कोर्ट तक जाता है तो। तो ऐसी स्थिति से बचने के लिए अब Congress लीपापोती करने में लगी हुई है और माइंड डाइवर्ट करने के लिए वो सभी प्रदेशों में धरना प्रदर्शन करा रहे हैं। उसी के तहत आज Delhi प्रदेश के अध्यक्ष अनिल चौधरी को भी हिरासत में लिया गया, क्योंकि वो इस मामले को लेकर धरना प्रदर्शन के लिए लोगों को इकट्ठा कर रहे थे। बाकी तमाम जहां जहां Congress की थोड़ी बहुत कार्यकर्ता बचे हुए हैं, कुछ चाटुकार नेता या छुटभैया नेता बचे हुए हैं, वहां वहां Congress इस तरीके के धरना प्रदर्शन करने की कोशिश करती हुई नजर आ रही है। जबकि पूरे देश में लॉकडाउन और अनलॉक की प्रक्रिया चल रही है, लोग कम से कम इकट्ठे हों इसकी कोशिशें सरकार की तरफ से, स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से और तमाम जो स्थानीय प्रशासन है उनकी तरफ से की जा रही है। लेकिन Congress का इस सबसे कोई लेना देना नहीं है। उसने Rajasthan में जिस तरीके से तमाम जिला मुख्यालयों के ऊपर अपने कार्यकर्ताओं को इकट्ठा करके इस लॉकडाउन को धता बताने की कोशिश की और वैसी ही कोशिश राजभवन में अपने विधायकों को बैठा कर कीर्तन कराकर भी की थी। वैसे Congress पार्टी को धर्म से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इस समय वो कीर्तन करती हुई और तमाम तरीके के गीत गाती हुई नजर आ रही है। ये Congress का एक विशेष प्रकार का दोगलापन है, आप इसको नौटंकी कह सकते हैं, प्रपंच भी कह सकते हैं, या फिर Congress का एक नया षड्यंत्र भी कह सकते हैं। तो इन्हीं षड्यंत्रों के चलते हुए Congress पार्टी की जो सरकार है आज Rajasthan में संकट में आ गई है। और जिस तरीके से हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था और उसमें कहा गया था कि Congress के जो विधायक हैं उनके ऊपर अयोग्यता का नोटिस लागू नहीं हो सकता है, क्योंकि संविधान की दसवीं अनुसूची में जो वर्णित है दल दल बदल कानून के तहत वो इस मामले में लागू नहीं होता है। व्हिप का जो एक परंपरागत कानून बन गया है वो भी इसमें लागू नहीं होता है, क्योंकि व्हिप लागू होता है विधानसभा सत्र के दौरान। और इसी को फिर बाद में समझते हुए अशोक गहलोत ने विधानसभा सत्र बुलाने की जिद पकड़ ली, जिसको राज्यपाल ने कहा था कि अभी उसकी जरूरत महसूस नहीं हो रही है, आप अगर प्रस्ताव देते हैं और प्रस्ताव प्रॉपरली आता है, प्रॉपर चैनल से प्रॉपर तरीके से आता है, तो हम उस पर विचार करेंगे। उसी के तहत फिर दोबारा से एक प्रस्ताव भेजा गया, लेकिन उस प्रस्ताव में भी जो कमियां अभी राज्यपाल ने निकाली हैं उसके तहत अभी स्पष्ट है कि अभी ये उनका जो विधानसभा सत्र बुलाने का प्रस्ताव है अब दोबारा से उनको सबमिट करना पड़ेगा, उसके लिए फिर से एक कैबिनेट का अप्रूवल लेना पड़ेगा, तमाम तरीका तैयारियां करनी पड़ेंगी और तब तक जो सुनवाई होनी है हाई कोर्ट में वो भी लंबित है, उसका भी फैसला अभी आना बाकी है। जय हिंद, जय भारत।